नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका jyotish disha satya ki raah में जुड़ गया आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक छह नवंबर दिन कैसा बीतेगा, क्या कुछ लेकर आया आपके लिए, आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं आज के ज्योतिष दिशा में।
नक्षत्र सत्ताईस मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति jyotish disha satya ki raah।
सबसे पहले aaj ka panchang. कार्तिक शुक्ल त्रयोदशी तिथि है, शाम चार बजकर अट्ठाईस मिनट तक। इसके बाद चतुर्दशी तिथि का उदय। चंद्रमा मीन राशि में, नक्षत्र आज का रेवती रहेगा, योग रहेगा वज्र। तदनुसार दिनांक छह नवंबर दिन रविवार, राहु काल साढ़े चार से छः और गोलिक काल दोपहर तीन से साढ़े चार। राहु काल नए और शुभ काम के लिए आपको बिल्कुल मना करता है और गोलिक काल कंसीडर करवाता है। तो रविवार का राहु काल नोट कर लिया है आपने, गोलिक काल नोट कर लिया है, कदम बढ़ा दीजिएगा। शुरुआत करते हैं आज के भविष्यवाणी की और जानते हैं मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतने वाला है। मेष राशि, पढ़ने में आज कम मन लगेगा, शिक्षा को लेकर के गंभीर रहने की आवश्यकता है। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, कहीं कोई रुकावट नहीं, परेशानी नहीं। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ा सा तलखी रहेगा, लेकिन आप मेहनत करेंगे तो परिणाम दिखेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार हो रहा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए आज नए रास्ते खोलेगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ के लिए थोड़ा सा गंभीर होना होगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन किडनी और लीवर की प्रॉब्लम दिखाता है। क्या उपाय करना चाहिए? हरी सब्जी का दान करना आज आपके लिए शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज जल्दीबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। शुभ रंग आपके लिए बैगनी, भाग्य प्रतिशत साठ। वृषभ राशि, पढ़ाई के लिए आपका अवसर आपका इंतजार कर रहा है। शिक्षा की स्थिति सुधर रही है। व्यापार में कुछ मुश्किलें होंगी, बिजनेस को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज भारी पड़ेगा, सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है। गवर्नमेंट सेक्टर में शुभता बनी हुई है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल अच्छा बैठेगा। लव लाइफ में थोड़ा बहुत मुश्किलें आएंगी, जिस पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? दाहिनी हथेली पर गुलाब जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिएगा। आज पीला रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य है। मिथुन राशि, पढ़ने में आज खूब मन लग रहा है, मित्रों का सानिध्य रहेगा, कहीं यात्रा पर जा सकते हैं। बाहर से कुछ शिक्षा संबंधी विशेष शुभ समाचार मिलेगा।
व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर बड़े मिलेंगे। आज बिजनेस को लेकर गंभीर होंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए नए रास्ते खोल देगा। प्राइवेट सेक्टर में कुछ बड़ा करने की चाहत पूरी करेंगे, लेकिन सरकारी क्षेत्र की स्थिति को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। बॉस के साथ नोकझोंक हो सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल आप खुद बैठा लेंगे। लव लाइफ में स्थितियां बहुत अच्छी नहीं हैं, जिसको लेकर आपको सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट, बैक की प्रॉब्लम और आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या आपको उपाय करना है? आज मिथुन राशि वालों को किसी जरूरतमंद को मौसमी फल देना शुभ होगा। ग्रे कलर की शुभता है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य है। कर्क राशि, पढ़ाई के लिए अवसर अच्छे मिल रहे हैं। शिक्षा में सुधार होगा, अवसर का लाभ लीजिएगा। व्यापार को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। बिजनेस में उठापटक बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन बताएंगे हम। प्राइवेट सेक्टर में आज नई नौकरी के लिए प्रयास सफल होगा। सरकारी क्षेत्र वालों को आज मकान और वाहन का सुख मिलेगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, सपोर्ट भी मिल रहा है। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के सजग रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और बैक की प्रॉब्लम दिखाई देती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज शिवलिंग पर एक गुलाब का पुष्प रख दीजिएगा। गुलाबी रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, पढ़ने के लिए अवसर अच्छे हैं, इन अवसर का लाभ भी आपको मिलेगा। व्यापार को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। बिजनेस में कुछ उठापटक आज दिखाई देता है। प्राइवेट सेक्टर के लिए आज जो भी आपने काम किया है उसका आपको रिजल्ट मिलेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन होगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। बच्चों के साथ कहीं अच्छा समय बीतेगा। लव लाइफ में थोड़ा बहुत मुश्किल आ सकती है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या होगी। प्रयोग के तौर पर आज सिंह राशि वालों को नीले रंग का धागा अपने पास रखना है। आज का दिन नीला रंग शुभ है, उनचास प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, थोड़ा मन उद्विग्न है, आज कम मन लग रहा है। व्यापार बहुत अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं तो आज बॉस के साथ विवादास्पद स्थिति आ सकती है, लेकिन दोपहर के बाद कुछ पुरानी समस्याओं का हल भी निकल आएगा। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज थोड़ा बहुत भारी पड़ेगा। दोपहर के बाद धैर्य रखिएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए कन्या राशि वालों को आज? मौसमी फल का दान शुभ होगा। ऑरेंज कलर शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है।
बात तुला राशि की। पढ़ाई के लिए आज विवश किए जाएंगे आप। शिक्षा में मन कम लगेगा, लेकिन व्यापार की स्थिति सुधर रही है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को लेकर के देखा जाए तो आज हर प्रकार से शुभता बनी हुई है। सरकारी क्षेत्र में मानसिक शांति मिलेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। तुला राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए? अगर आपकी राशि तुला है तो आज मस्तक पर हल्दी का टीका लगाइएगा। ब्राउन कलर शुभ है, सैंतालीस प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, पढ़ाई के लिए आज जो भी विचार किया था उसके अनुसार कदम बढ़ा चुके हैं। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में आज बाहर से शुभ संदेश की प्राप्ति होगी। आज बिजनेस को आप विदेश तक फैला सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा। चिंताओं से आपको मुक्ति देगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार है। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल रहेगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ है। लव लाइफ को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज माइग्रेन, आंख और घुटने की समस्या हो सकती है। वृश्चिक राशि वालों को आज अपने कंठ पर हल्दी का तिलक लगाना होगा। पीला रंग शुभ है, उनसठ प्रतिशत का भाग्य है। धनुराशि, पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही है। शिक्षा में लाभ हो रहा है, किसी तरह की रुकावट नहीं। व्यापार अच्छा चलेगा। बिजनेस में अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर को लेकर सजग रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र में सुधार होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छे देगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। पत्नी के साथ अच्छा समय बीतेगा, सपोर्ट भी कर मिलेगा। लव लाइफ को लेकर थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना है अगर आपकी राशि धनु है? अगर आपकी राशि धनु है तो आज प्रयोग के तौर पर पीला पुष्प अपने सर से तीन बार वारिए और कहीं रख दीजिए। केसरिया रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, मकर राशि वालों के लिए शिक्षा की स्थिति में सुधार है। व्यापार अच्छा चल रहा है। बिजनेस में किसी तरह की समस्या नहीं होगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दिखा रहा है। सरकारी क्षेत्र में तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है। लव लाइफ की स्थिति को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो आज डाइजेशन और आंखों की समस्या हो सकती है। नीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य है। उपाय के तौर पर आज अपने कंठ पर हल्दी का तिलक सुशोभित करिएगा।
कुंभ राशि, बहुत प्यारा दिन है। शिक्षा में सुधार हो रहा है, शनिदेव की विशेष कृपा है, पढ़ाई अच्छी कर रहे हैं। व्यापार को लेकर के थोड़ा सावधान रह, रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के साथ अच्छा समय बीत रहा है, सपोर्ट भी मिलेगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ा सा उठापटक वाली है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए कुंभ राशि वालों को? अगर आपकी राशि कुंभ है तो आज अपने हाथों से किसी ज़रूरतमंद को खाने की चीज़ देना शुभ होगा। काला रंग शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई बहुत अनुकूल है, शिक्षा में सुधार हो रहा है। व्यापार थोड़ा सा टफ है, थोड़ा सोच समझ कर चलना होगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर अच्छे देगा। सरकारी क्षेत्र को लेकर के आज गंभीर होइएगा, बॉस के साथ विवादास्पद स्थिति आ सकती है। लव लाइफ बहुत अनुकूल है और मैरिड लाइफ में क्या पूछना है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की तकलीफ हो सकती है। मीन राशि वालों को प्रयोग के तौर पर दाहिनी हथेली पर थोड़ा सा जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव करना होगा। पीला रंग शुभ है, बावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तो आइए अब जानते हैं आज की सक्सेस की, जो सफलता देती है। एक छोटी सी कुंजी होती है, एक छोटा सा प्रयोग होता है। तुलसी की तुलसी के नीचे की मिट्टी से तिलक करिएगा। मेष से लेकर मीन तक आइए अब आज का भाग्याक्षर, लकी अक्षर। मेष सा है, मिथुन ता, कर्क चा, माफ कीजिएगा, मेष सा मिथुन वृषभ ता, मिथुन चा अक्षर, कर्क टा, सिंह गा अक्षर, सिंह डा अक्षर, कन्या प, तुला वा अक्षर, वृश्चिक रा, धनु द अक्षर, मकर का, कुंभ व अक्षर, मीन ड। ये आपके शुभ भाग्याक्षर हैं। सादे चौकोर कागज पर लिखें और अपने पास रख लीजिए। जिसका आज छह नवंबर को जन्मदिन है, उपाय क्या करें? पहले तो शुभकामनाएं। दो बच्चों की शिक्षा में मदद करके तीन पीपल के पौधे कहीं लगाना है और दो लोगों को आज भोजन करा देना है। जिसकी आज एनिवर्सरी है, दो लोगों को भोजन करा के तीन लोगों को वस्त्र का दान करना है। करिए। हमारी शुभकामनाएं आप सबके साथ रहेंगी। हमेशा आप खुश रहें, प्रसन्न रहें, हंसते रहें। तो मुलाकात करेंगे आगे पटना, रांची, कलकत्ता, बिलासपुर और नागपुर, लखनऊ में। मिलने के लिए आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल तुरंत कर लीजिएगा। धन्यवाद। Have a nice day. Shri Radhe.
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।